ओप्पो और वीवो के phone हर बार आपको सेम मिलते हैं, तो इस बार भी ओप्पो एंड वीवो ने सेम करा है, यानी कि मतलब जो आपको phone मिल रहे हैं बस यहाँ पर उन्नीस साढ़े उन्नीस का स्पेसिफिकेशन में फर्क कर दिया और दोनों ने अपने phone लॉन्च कर दिए। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है केशव। आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग कंपेयर करने वाले हैं Oppo A fifty two को Vivo Y fifty के साथ। जैसे आपको नंबर में फर्क पता चल गया होगा कि ऐसे एक फिफ्टी है दूसरा फिफ्टी टू है, तो ऐसा इनकी स्पेसिफिकेशन में उन्नीस साढ़े उन्नीस का फर्क है, ज्यादा कुछ फर्क नहीं है। एंड यहाँ तक कि प्राइस में भी इतना कुछ फर्क नहीं है। सो गाइस, I hope आपको आज की वीडियो पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर भी कर लेना एंड मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लेना। करते वीडियो को जल्दी से स्टार्ट। तो शुरुआत करते हैं Oppo A fifty तो शुरुआत करते हैं <laughs> तो शुरुआत करते हैं Oppo A fifty two के डिस्प्ले एंड डिजाइन से। यहाँ पर आपको सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस की I P S panel मिल जाएगा। यहाँ पर आपको पंच होल नोच मिल जाएगी जो कि काफी ट्रेंडी और मतलब अच्छी सी लगती है। यहाँ पर आपको बैक साइड के अंदर चार कैमरे मिल जाएंगे एंड जो आपको बैक मिलेगी वहां पर आपको ग्रेडियंट फिनिश मिल जाएंगी जो कि दिखने में काफी ज्यादा अट्रैक्टिव और बढ़िया सी लगती है। वहीं बात करते हैं Vivo Y fifty की, तो इधर आपको जो डिस्प्ले मिलती है सिक्स पॉइंट फाइव इंचेस की फुल एच डी प्लस की I P S panel मिल जाता है। इधर भी आपको पंच होल नोच मिलेगी एंड बैक साइड के अंदर आपको चार चार कैमरे मिल जाएंगे। यहाँ पर जो आपको बैक मिलेगी आपको प्लास्टिक की बैक मिलेगी, तो ऐसे मतलब प्रीमियम क्वालिटी तो नहीं है दोनों में से किसी phone में भी, बट लेकिन हाँ ठीक ठाक ऐसे प्लास्टिक बैक वगैरह दे देते हैं। तो चलते हैं कैमरा डिपार्टमेंट में। जैसा आपको पता है ओप्पो वीवो के कैमरे के लिए ही मतलब फेमस है, ऐसे दोनों ही कैमरे के अंदर काफी मेहनत करते हैं, ऐसे गोरी गोरी त्वचा कर देते हैं आपकी, तो वैसे ही करेंगे ये भी। तो शुरुआत करते हैं Oppo A fifty two के कैमरा से। तो बैक साइड के अंदर आपको चार कैमरे मिल जाते हैं, twelve megapixel plus eight megapixel ultra wide plus two megapixel macro shot के लिए plus two megapixel depth sensing के लिए। यहाँ पर आपको फोर के का भी ऑप्शन मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको ई I S भी मिल जाता है। बात करते हैं सेल्फी की, तो आपको ओप्पो के phone के अंदर सिक्सटीन मेगापिक्सल की सेल्फी मिल जाती है। तो अब बात करते हैं Vivo Y fifty की। इधर भी आपको बैक साइड के अंदर क्वाड कैमरे मिल जाते हैं, thirteen megapixel plus eight megapixel ultra wide plus two megapixel macro shot के लिए plus two megapixel depth sensing के लिए। यहाँ पर जो आप वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो आप टेन एटी की कर सकते हो। सेल्फी की बात करते हैं, इधर आपको सेम सेल्फी मिल जाएगी सिक्सटीन मेगापिक्सल की। ऐसे कैमरे में कुछ भी फर्क नहीं है दोनों phone में, जो प्रोसेसिंग ओप्पो करता है वही वीवो करता है और दोनों ही ऐसे ब्यूटी ब्यूटी मतलब फुल ऐसे चमक धमक कर देते हैं आपके चेहरे पे, तो वैसा ही सीन है दोनों का।
पूरी वीडियो ऐसे ही देखोगे क्या? सब्सक्राइब करो एंड मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी।
तो अब चलते हैं phone की इंपॉर्टेंट चीज पर, यानी कि phone के प्रोसेसर पे। तो दोनों ही phone के अंदर आपको स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर मिल जाएगा।
तो अब चलते हैं प्रोसेसर डिपार्टमेंट में। दोनों ही phone के अंदर आपको एग्जैक्ट सेम प्रोसेसर मिल जाता है। स्नैपड्रैगन का सिक्स सिक्सटी फाइव का प्रोसेसर मिल जाता है, इलेवन एन एम का प्रोसेसर है, एड्रीनो का छह सौ दस का आपको जी पी यू मिल जाएगा। तो देखा जाए तो जिस प्राइस पर ये phone आ रहे हैं अपने प्राइस पे, मतलब जो आपको स्पेसिफिकेशन दे रहे हैं, प्रोसेसर दे रहे हैं, वो जस्टिफाई नहीं कर पा रहे, क्योंकि इस प्राइस में मतलब आपको सेवन थर्टी जी आराम से मिल जाता है। और मोटोरोला ने आज ही अपना phone, मतलब कल आप ये वीडियो देखोगे कल, तो जिस दिन मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो है आज, तो आप मेरी बात समझ नहीं पाएंगे, बट लेकिन मोटोरोला का एक नया phone है जिसकी मैं वीडियो बना चुका हूं, उसका प्राइस रिवील हो चुका है और काफी तगड़े प्राइस पर काफी बढ़िया स्पेसिफिकेशन दे रहा है वो phone. अब चलते हैं बैटरी डिपार्टमेंट में। दोनों ही phone के अंदर आपको पांच हजार एम एच की बैटरी मिल जाएगी, टाइप सी का पोर्ट मिल जाएगा, बट लेकिन ओप्पो के phone के अंदर आपको अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिलती है, वही वीवो के phone के अंदर आपको सिर्फ पंद्रह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। वैसे दोनों ही phone के अंदर कुछ खास फास्ट चार्जिंग तो नहीं है, बट हाँ ठीक ठाक सी है, मतलब ओप्पो की थोड़ी ज्यादा ही अच्छी है क्योंकि उधर आपको अठारह मिल जाती है। तो बात करते हैं oppo a fifty two के कुछ एक्स्ट्रा फीचर की या मतलब कुछ और चीजों की बात करते हैं। तो यहाँ पर आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाएगा, यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर का ऑप्शन मिल जाएगा जो कि काफी बढ़िया चीज है, यानी कि यहाँ पर आपको दो दो स्पीकर मिल जाएंगे। Three point five M M का आपको जैक मिल जाएगा, हाइब्रिड सिम स्लॉट मिलता है जो कि काफी अच्छी चीज नहीं है, मतलब ऐसे ठीक ठाक सही, ज्यादा कुछ बढ़िया नहीं है। एंड्रॉइड टेन मिल जाता है एंड यहाँ पर आपको कलर ओ एस मिलता है। अब बात करते हैं vivo Y fifty की, तो इधर आपको रेयर साइड के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, यानी कि बैक साइड के अंदर, and three point five M M का जैक मिल जाता है। यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर नहीं मिलता, यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही स्पीकर मिलता है जिसमें आपको मतलब इतना अच्छा फील नहीं आने वाला। ओप्पो में थोड़ा अच्छा फील आएगा क्योंकि इधर आपको स्टीरियो स्पीकर मिलते हैं, बट लेकिन इधर इतना कैड़ा फील नहीं आएगा। हाँ ठीक ठाक होगी आवाज, बट इतनी बढ़िया नहीं होगी ओप्पो के टक्कर की। यहाँ पर आपको डेडिकेटेड स्लॉट मिल जाएगा, एंड्रॉइड टेन मिल जाएगा एंड यहाँ पर आपको फन टच ओ एस मिलता है जो वीवो का खुद का है, तो वो भी ठीक सी चीज है, ऐसे लोगों को पसंद भी है काफी लोगों को, और बढ़िया, मतलब ऐसे कोई दिक्कत विक्कत तो नहीं है, हाँ ठीक ठाक है वो भी। अब बात करते हैं मतलब सबसे ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज की, अब बात करते हैं वेरिएंट एंड प्राइस की। तो ओप्पो के phone के अंदर आपको सिक्स जीबी की RAM and one twenty eight G B की स्टोरेज मिलेगी। एंड प्राइस की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको प्राइस मिलता है सोलह हजार नौ सौ नब्बे का, यानी कि सत्रह हजार का प्राइस। अब बात करते हैं वीवो के phone की, तो इधर आपको एट जीबी की RAM and one twenty eight G B की रोम मिलेगी। एंड बात करते हैं प्राइस की, तो आपको मिलता है सत्रह हजार नौ सौ नब्बे का प्राइस, यानी कि अट्ठारह हजार का। तो अब बात करते हैं मेरे पिकअप की कि मेरे को दोनों में से कौन सा phone पसंद आया, या फिर अगर मेरे को इन दोनों में से ही कोई phone लेना होता, क्योंकि भाई अगर मेरा बजट होता बीस हजार का तो मैं कोई और ही phone लेता, मोटोरोला वगैरह का या फिर पोको एक्स टू वगैरह लेता, पर इन दोनों phone की तरफ तो बिल्कुल भी नहीं जाता। बट लेकिन आपको ऐसे पसंद है इन दोनों में से कोई phone लेना है तो आप ओप्पो के phone की तरफ जा सकते हो, ओप्पो ए फिफ्टी टू की तरफ। काफी सही phone है, मतलब वीवो के हिसाब से तो काफी सही है, मतलब बढ़िया भाई, मतलब ऐसे इतना खास मेरे को पसंद नहीं है, मतलब दोनों ही phone पसंद नहीं है, बट फिर भी अगर एक पिकअप की बात करी जाए तो ओप्पो ए फिफ्टी टू ठीक है, क्योंकि यहाँ पर आपको अठारह वोल्ट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है, ई I S का सपोर्ट मिल जाता है, फोर के रिकॉर्डिंग मिल जाती है एंड यहाँ पर आपको स्टीरियो स्पीकर भी मिल जाते हैं। तो इस वजह से मैंने ओप्पो को चूज करा, वरना ऐसा कोई अपन भेदभाव नहीं करते ऐसे, दोनों ब्रांड की मतलब बहन भाई है या भाई भाई बहन बहन, मतलब जो भी है दोनों ब्रांड, पर ठीक ठाक है। मतलब वीवो के कुछ phone तो काफी ही ज्यादा बढ़िया होते हैं, ऐसे नेक्स्ट वगैरह जब निकाला था तब तो भाई ऐसे आतंक सही कर दिया था। और वीवो का जेड वन भी काफी बढ़िया, मतलब काफी बढ़िया बढ़िया phone होते हैं दोनों के, बट लेकिन ये वाले जो phone है ये ऑफलाइन सेगमेंट को देख के बनाए गए हैं तो इतना बढ़िया नहीं है। इधर आपको स्पेसिफिकेशन और प्राइस का जो रेशियो मिलता है, बट लेकिन हाँ ठीक ठाक सही है। सो गाइस I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को अपने फ्रेंड के शेयर भी कर लो एंड मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर लो। मिलते हैं कल की वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।